जय गुरु जी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी नया सत्संग वीडियो Guruji Maharaj चैनल पर अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत आ जाए और फिर आप जल्दी से चैनल पर आएँ और महाराज का दिव्य आशीर्वाद ले पाएँ, वो भी सत्संग सुनकर। जय गुरु जी आज मैं आप सबके साथ जो सत्संग शेयर करूँगा, वो हमें व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त हुआ है। हमें बेहद ही अच्छा लग रहा है कि आप हमें अपनी मैजिकल जर्नी भेज रहे हैं। संगत जी, ऐसे ही अपने प्यारे प्यारे सत्संग हमारे साथ शेयर करते रहें। चाहे आप हमें व्हाट्सएप पर हिंदी में टाइप करके भेजें या फिर नोटबुक में लिखकर या फिर ऑडियो रिकॉर्ड करके। हमारी आपसे सिर्फ एक छोटी सी विनती है, जब भी आप अपना नया सत्संग रिकॉर्ड करें तो उसको एक शांत वातावरण में ही रिकॉर्ड करें। संगत जी, आज जो हम सत्संग सुनेंगे वो एक गुरु भक्त आंटी जी का है और आंटी जी अपनी पहचान गुप्त रखना चाहती है, जो हम समझ सकते हैं। चलिए आज का ये सत्संग हम आंटी जी के बोले हुए शब्दों में ही हम सब सुनते हैं। बहुत ही अद्भुत सत्संग शेयर करा है आंटी जी ने। आज आप इस सत्संग को ध्यान से और अंत तक सुने, जिससे महाराज का दिव्य आशीर्वाद आप सभी को मिल सके। आंटी जी ने जैसा सत्संग हमारे साथ शेयर करा है, वैसे ही आप सबके साथ इस सत्संग के माध्यम से आज साझा करने जा रहे हैं। इसलिए आप सभी संगत सत्संग के अंत तक बने रहना और सत्संग को बहुत ध्यान से सुनना और सत्संग को बीच में ना छोड़ें, क्योंकि सत्संग सुनने वाले का भी कल्याण होता है और सत्संग करने वाले का भी। और हो सकता है जो आप आज सत्संग सुने उससे आपको भी अपने कई सवालों के जवाब मिल जाएं। चलिए सत्संग शुरू करते हैं। जय गुरु जी।
जय गुरु जी, जय संगत जी। अनंतम शुक्राना गुरु जी, आपका अनंतम शुक्राना। मैं बहुत परेशान हूँ, बेचैन हूँ। गुरु जी बार बार बोल रहे हैं कि जब मैं तेरे साथ हूँ तो घबराती क्यों नहीं है। बहुत भारी ब्लैक मैजिक मुझ पे किया गया है संगत जी। गुरु जी अगर नहीं होते, नहीं मेरा हाथ थामा होता तो आज मैं आपके सामने सत्संग शेयर नहीं कर रही होती, मैं मर गई होती। मुझे आप बिलीव नहीं करेंगे संगत जी, मुझे दो दिवाली के बाद दो तीन दिन लेफ्ट साइड ब्रेस्ट में बहुत दर्द हो रहा था और उससे पहले गुरु जी ने बहुत सत्संग सुनवाए थे मुझे कैंसर के। भला तेरे पे तेरे पे किसी ने बहुत बड़ी बीमारी ब्लैक मैजिक करके फेंकी गई है, तो परेशान नहीं हो तो सत्संग सुन। मैंने गुरु जी का बहुत मंत्र जाप किया, सत्संग भी सुना, जल प्रसाद भी पिया और आज मैं बिल्कुल ठीक हूँ जब मैं सत्संग शेयर कर रही हूँ। गुरु जी ने मुझे बोला है तुझे चालीस दिन की सेवा दे रहा हूँ शुक्राना करने की, सत्संग शेयर करने की, तो दिल से रोज का तेरे साथ क्या चमत्कार होगा तो भी नहीं समझ पाएगी कि मैं क्या कर सकता हूँ। अभी गुरु जी ने बोला तेरे तेरे साथ मेरी अदृश्य शक्ति है, तुझे कोई कुछ भी नहीं कर पाएगा, कुछ कोई छू भी नहीं पाएगा, जितना हो सके मंत्र जाप बढ़ा दे, मैं तेरे साथ हूँ, पल पल हूँ। मैं रोज़ रात को सोने से पहले पूरे घर में जल प्रसाद का छिड़काव करती हूँ।
अपनी बेटी को जल प्रसाद देती हूँ, अपने मेरे डॉगी है लेब्राडोर, मैं उसको जल प्रसाद देती हूँ और मैं लेती हूँ। फिर हम सोते हैं, फिर लगता है कि घर में कोई शांति है, गुरु जी का वास है पूरे घर में, हमें अच्छी नींद आती है, फिर कोई डर दहशत नहीं लगती। गुरु जी बोलते हैं तू इतनी आलस क्यों करती है, तुझ पर ब्लैक मैजिक बहुत भारी किया गया है, इसे तू कोई काम नहीं कर सके, तेरे तू आलसीपन बन के सोई रहे। गुरु जी बोलते हैं हिम्मत करके उठ तो बेटा, मैं तुझे तेरे साथ हूँ, तू एक कदम तो बढ़ा, मैं तेरे साथ सौ कदम बढ़ा दूंगा। तो जितना हो सके मनी मन जल प्रसाद पी। मैंने जल प्रसाद मन मनी मन मंत्र जाप कर, सॉरी संगत जी, और जल प्रसाद पीती जा पीती जा। सुबह उठ के पहले जल प्रसाद पी, फिर मंत्र जाप कर। संगत जी मैं इतना मंत्र जाप करा है, मैंने इतना किया है, तो हिम्मत आके उठी हूँ अभी। जैसे खाने बनाने की हिम्मत थी, खाना बनाया। मैं गुरु पा को बोली, गुरु पा अनंतम शुक्राना है आपका, जो आप इतनी अच्छे प्यारे गुरु पा ने मेरी ज़िंदगी में खुशियाँ भर दी है। आज मैं बहुत तकलीफ़ में हूँ, परेशान हूँ, मैं सब कुछ मेरा अपने लोगों ने तबाह कर दिया, ख़त्म कर दिया मेरा, न घर पैसा कुछ भी नहीं है। मैं किराए के घर में हूँ, मैं बहुत परेशान हूँ, किराया नहीं दे पा रही, पर गुरु पा ने कोई करिश्मा किया हुआ है कि मकान मालिक मुझे समझते हैं, कुछ नहीं बोलते हैं। ये गुरु पा की मेहर है मुझ पर, जो मकान मालिक का मुंह बंद किया हुआ है और मुझे समझ रहे हैं। मकान मालिक गुरु पा का स्वरूप मेरे घर में साक्षात विराजमान है मंदिर में। बोलते हैं तू नज़र उठा के देख तो सही, मैं तेरे मंदिर में विराजमान हूँ, तो नज़र उठा के देख तो सही, मैं तेरी कुर्सी में बैठा हूँ, तू आके मुझसे बात कर। बोलते सत्संग कर तो मैं आऊँगा, पूरी ब्लैक मैजिक नष्ट कर दूंगा। संगत जी मैं सोचती हूँ अकेले सत्संग कैसे करूँ, पर गुरु पाई करवाएंगे, कैसे करवाएंगे वो मुझे नहीं मालूम, वही मुझे रास्ता दिखाएंगे। बस अब मैं यही बोलती हूँ, गुरु पा ने जिस तरह मुझे हिम्मत दी है, शक्ति दी है तकलीफ़ों से लड़ने के लिए, मुझे हर मेरी बीमारी से मुझे मेरा पीछा छुड़ा रहे हैं, मुझे शक्ति दे रहे हैं। पहले मैं बिल्कुल उठ नहीं पाती थी, बहुत दर्द रहता था। गुरु पा का लगातार मंत्र जाप कर रही, जल प्रसाद पी रही हूँ तो एक हिम्मत मिलती है, लगता है कोई पावर मेरे पीछे खड़ा है जो मुझे कुछ नहीं होने देगा, और वो है मेरे गुरु पाजी, मेरे पिताजी है। वो पूरी संगत सत्संग संगत के पिता हैं, जगत पिता हैं, गॉड फादर हैं, उनको अनंतम शुक्राना। अगर इतने प्यारे गुरुजी ने मेरा हाथ नहीं थामा होता तो आज मैं जिंदा नहीं होती। अभी भी मेरे पीछे लगे हुए हैं, मेरे अपने मुझे मार मारने के पीछे, पर गुरु पाजी मुझे रोज़ बचा रहे हैं, रोज़ मुझे न्यू लाइफ दे रहे हैं, मेरी बच्ची को बचा रहे हैं।
हर पल हमारी रक्षा करें, उनका अनंतम शुक्राना गुरुपा, आपका अनंतम शुक्राना। मुझसे शुक्राना करने में बहुत देर हो जाती है गुरुपा, मैं माफ़ी चाहती हूँ। मुझे आलसपंथी से दूर करिए गुरुपा जी, मुझे शक्ति दीजिए। जिसने मेरे पर ब्लैक मैजिक किया है गुरुपा, उसको दुगना करके लौटाइए। मैं पहले सोचती थी कि उनकी भूल चूक माफ़ कर दूँ, पर नहीं, जिस तरह मुझे उन लोगों ने तबाह किया गुरुपा, आप भी उनको ऐसे ही तबाह करिए। उन्हें भी समझ आना चाहिए कि तकलीफ़ क्या होती है जो हम तकलीफ़ देखते हैं सब लोग। बस गुरुपा जी, सब संगत जी का रक्षा करिए, सबके घर में प्यार मोहब्बत रहे, कोई भी तकलीफ़ में न रहे। जो हम पर ब्लैक मैजिक करें करते हैं गुरुपा जी, उन्हें भी आप ऐसे ही दंड दें, डबल टपल दंड, डबल ट्रिपल दंड दें, जिस तरह हम आज तरीक तकलीफ़ में, वो भी हमारा हमसे बढ़कर तकलीफ़ में आए और कभी खुश नहीं रहे। गुरुपा बोलते हैं माफ़ कर दे, मैं सबको देख लूँगा। मैंने माफ़ कर दिया गुरुपा जी, अब आप उनसे हिसाब किताब लीजिए। आपको अब उनको सबक सिखाना है, जिस तरह हमें उन्होंने बर्बाद किया, आपको भी उन्हें ऐसे ही तबाह करना है। हाँ गुरुपा जी, अब मैं इस तकलीफों से थक गई हूँ, मैं बहुत हार गई हूँ गुरुपा जी। अपनी बेटी को संभाल लो, आपकी बेटी टूट गई है बहुत। हर पल आपका शुक्राना गुरुपा जी, अनंतम शुक्राना गुरुपा जी। मेहर करिए गुरुपा जी, मेहर करिए, रक्षा करिए। जहाँ गलती हो संगत जी, गुरुपा जी माफ़ी चाहती हूँ। मैं सत्संग को विराम करने के लिए मंत्र जाप चालू करती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव सदा साय, ओम नमः शिवाय, गुरु सदा साय। गुरु जी जहाँ मुझसे गलती हुई हो मुझे माफ़ करेगा। संगत जी मुझसे जहाँ गलती हुई हो सत्संग शेयर करने में माफ़ी चाहती हूँ। मैं झल्ली बेवकूफ़ बच्ची हूँ गुरु पा जी की, वो मुझे समझते हैं, मुझे बहुत समझते हैं और मुझे सब कुछ मिल गया। गुरु पा के हाथ, गुरु पा ने मेरा हाथ थामा है, दुनिया की करोड़ों अरबों खुशियाँ मिल गई। जय गुरु पा जी, जय संगत जी। जहाँ गलती हो मुझे माफ़ करिएगा सत्संग शेयर करने में। अनंतम शुक्राना गुरु पा जी, लव you गुरु पा, लव you so much.
संगत जी, अब हम एक गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे।
जय गुरु जी ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। गुरु जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम, नित नित प्रणाम, सत सत प्रणाम, सारी संगत जी को जय गुरु जी। मेरा नाम नीतू गुप्ता है और यह मेरा शुक्राना सत्संग है। गुरु गुरु पा का आदेश है कि संध्या वेले शुक्राना करना है और मैं अपना ब्लेसिंग संध्या वेले करना है, अपना ब्लेसिंग ले जा। और संगत जी, गुरु जी के गुरु जी सभी संगत परिवार को गोवर्धन पूजा, गुरु जी को और सारी संगत जी को गोवर्धन पूजा की हार्दिक शुभकामनाएँ। और संगत जी, गुरु जी का मैसेज है कि दिवाली पर शुक्राना कर संध्या वेले और मुझे अपने दरवाजे पर खड़ा हूँ, मुझे बुलाने, बुलाते, बुला ले। जय जय गुरु जी, मैं शुक्राना गुरु जी।
तभी गुरुजी उसी दिन जब मैं शुक्राना सत्संग कर ली तो उसी दिन मेरे घर में गुरुपा आ गए एक बटरफ्लाई के रूप में। हर घर में एक एक बटरफ्लाई बैठी बैठी थी, सामान पर बैठी थी, ब्लेसिंग दे रही है। और मेरे गुरुपा हमारे घर में ब्लेस किए जा, किया है, अपना यहाँ किया है हमारे परिवार पर और मेरे चकले पर भी पानी से ओम बना दिए हैं गुरुजी। इसका मुझे मैसेज आ रहा था कि मैं पानी से ओम का ब्लेसिंग दे रहा, दे दिया हूँ। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। और संगत जी, गुरुजी कहते हैं कि तेरा गोल्डन समय शुरू हो चुका है, अब किस बात का चिंता है। सरी में मेरे गुरु पा बहुत अच्छे हैं, जो कहते हैं वो होता है। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। और संगत जी मेरे बच्चे को गुरु पा ब्लेस ब्लेसिंग किए हैं। शुक्राना गुरु पा, आपका अनंत अनंतम शुक्राना गुरुजी। और संगत जी गुरुजी और गुरुजी पा, गुरु पा ने कहा है, कहा था कि कोई भी बटरफ्लाई सामने आ आए आ रही है तो विश मांग लो, पूरा हो जाएगा। तो मैंने बटरफ्लाई से यही विश मांगी थी कि मेरे घर में कोई किरदार आकर रहे, तो आज ही वो विश पूरा हो चुका है। मेरे घर में गुरुपा किरदार भेज दिए हैं। आपका अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी, आप हमेशा हमारे ऊपर ऐसे ही मेहर कीजिए गुरुपा। और संगत जी, गुरुजी कितने दिनों से कह रहे हैं कि मैं तेरे तेरे ब, तेरे बर्तन बहुत, तेरे बाल बहुत झड़ने लगे हैं और शिवलिंग शिव मंदिर में जाकर मुल्तानी मिट्टी और गुलाब जल चढ़ाला और उसे अपने बालों में लगा। आज ही सोमवार में है, मैं शिव मंदिर गई और वहाँ मुल्तानी मिट्टी और गुलाब जल शिव जी पर चढ़ाकर लाई, गुलाब जल लाई हूँ और मैं उसे अपने बालों में ज़रूर लगाऊंगी। मेरे गुरुपा का आदेश है, यह ज़रूर करूँगी। गुरुपा आपका आशीर्वाद बना रहे मेरे ऊपर। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। मेरा ख्याल रखने के लिए बहुत बहुत शुक्राना गुरुपा। आप हो तो हम सब हैं, आप ही सहारा है, आप ही हमेशा साथ हो, साथ रहिए। कुछ भी गलत हो जाए तो हमें माफ़ कीजिएगा और अपना ख्याल भी रखिएगा। गुरुपा आप हमेशा स्वस्थ रहिए। गुरुपा आप, आपका चेहरा हमेशा मुस्कुराता रहे। और मेरे गुरुपा आज ही मुझे दर्शन दिए सपने में। गुरुपा का पीछे से हाथ लगाई तो तभी मेरे गुरुपा दर्शन दिए सपने में। सपने में ही गुरुपा देखकर घबरा गई। सही में मेरे गुरुपा हैं, एक बार नहीं दो बार दर्शन दिए। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। मुस्कुराते हुए गुरुपा मुझे दर्शन दिए। जय गुरुजी। पहली बार मेरे ड्रीम में दर्शन गुरुपा का हुआ। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी, लख लख शुक्राना। और गुरुजी का मैसेज है कि तू और तेरा पति दोनों बड़े मंदिर आ जाओ, मैं ज़रूर आऊँगी गुरुपा। आपका बुला, आप बुला रहे हैं, आपका मेहर रहे और मैं अपने बच्चों को भी लाऊं, अपने बच्चों को भी ला, मैं उनको भी ब्लेस करूँगा। बड़े मंदिर आना तो लंगर प्रसाद, चाय प्रसाद करके जाना। ज़रूर से ज़रूर आप हमें ज़रूर बुलाइए, मैं आऊँगी गुरुपा। आपका अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी। और गुरुजी मैं अब दिल से शुक्राना सत्संग कर रही हूँ, थोड़ा सीख रही हूँ। आपका मेहर रहे, आप मुझे बहुत बड़ी बीमारी से बचा लिए, उसके लिए अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी। और मुझे बहुत दर्शन दर्शन में साथ हमेशा रहते रहिए रहते रहिए गुरुपा। हमें हमेशा मुझे फील कराते हैं, मैं तेरे साथ ही हूँ, कोई हो या ना हो मैं तेरे साथ हूँ। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। जो दिया उसका भी शुक्राना, जो नहीं दिया उसका भी शुक्राना, जो देने वाले हैं उसका भी शुक्राना। और मैं ये शुक्राना सत्संग यही समाप्त करती हूँ। वाह वाह गुरुजी, धन धन गुरुजी, लव you गुरुजी, आपका अनंतम अनंतम शुक्राना। मेरा यह शुक्राना सत्संग ज़रूर से ज़रूर अपलोड कीजिएगा। संगत जी, आपको भी, आपका भी भला होगा, मेरे गुरु पास सभी संगत परिवार का भी भला करे और सभी का अरदास पूरा करे। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। आप मेरा ये शुक्राना सत्संग ज़रूर से ज़रूर अपलोड कीजिएगा। संगत जी, मेरे गुरु पा आपको भी ब्लेस करेंगे। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। मंत्र जाप करने जा रही हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।
संगत जी, अब हम एक गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे।
जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी जय गुरु जी भैया जी गुरुपा भैया की फैमिली को, भैया को बहुत बहुत ब्लेस करना, क्योंकि ये हमारे सत्संग टाइम पे शेयर कर देते हैं। तो सारी सात संगत को जय गुरु जी मैं राजस्थान से गुरु जी की बेटी, मैं अपने ऑलरेडी बहुत सारे सत्संग शेयर कर चुकी हूँ भैया के प्लेटफॉर्म पे। तो अभी ये मेरा शुक्राना सत्संग है गुरुपा के लिए। ये मेरे दिवाली के सत्संग है सारे। तो हुआ कुछ ये कि संगत जी गुरुपा ने, गुरुपा के पिछले काफ़ी दिनों से मैसेज आ रहे थे कि बेटा तेरे हस्बैंड पे और तेरे बेटे पे बहुत बड़ा कष्ट है और आने वाला समय बहुत माड़ा है। बट मैं कभी सीरियस ले नहीं, मैंने सारा गुरुपा के ऊपर ही छोड़ देता। मैंने कहा गुरुपा आपको ही संभालना है और सब कुछ आप ही देखेंगे। तो गुरुपा ने कैसे मेरे बच्चे को न्यू लाइफ ब्लेस की, कैसे वो हमारे घर पे आए और कैसे वो मतलब हमने गुरुपा ने बताया। तो संगत जी हुआ ये कि गुरुपा ने तो बड़ी, बहुत बड़ी दुर्घटना होने से पहले ही मेरे बच्चे को ब्लेस कर दिया था। धनतेरस के एक दो दिन पहले हम लोग मेले में गए थे, दिवाली दशहरा मेले में, तो वहाँ पे हम लोग गुरुद्वारा के बाहर से निकले थे। तो वहाँ पे मेरे बेटे ने डायरेक्ट गुरुद्वारे को देख के यही बोला कि नाना जी, क्योंकि मैं घर पे ओम नमः शिवाय का वो जब मंत्र जाप चलाती हूँ तो मैंने उसको यही बता रखा है बेटा ये नानू है। तो वो एकदम से बोला मम्मा नाना जी। तो मैं, मैंने कहा जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। उसके बाद हम लोगों ने जहाँ पार्किंग में गाड़ी की, गाड़ी खड़ी की थी हमारी स्कूटी, वहाँ पे इतना प्यारा शिव मंदिर, इतना प्यारा साक्षात मुझे ऐसा लगा कि मैं बड़े मंदिर में आके खड़ी हो गई। हालांकि वो बहुत छोटा सा मंदिर है बट बिल्कुल शिव जी की मूर्ति जैसी बड़ी मंदिर में है वैसी शिव जी की मूर्ति। मैंने वहाँ की पिक भी ली, पीछे है ना ओम के अंदर शिवलिंग बना हुआ, पीछे दोनों तरफ ओम और गणपति बप्पा, पार्वती माता सबका, और आगे शिवलिंग। इतना प्यारा मंदिर वो मैंने इतने साल हो गए यहाँ पे रहते रहते, फिर भी मैंने वो मंदिर उस दिन पहली बार देखा और वो सब मेरे गुरुपा की ब्लेसिंग थी। तो संगत जी दो बार तो मेरे गुरुपा ने हमें उस दिन ब्लेस किया था। बट संगत जी फिर उस बार गुरुपा के ये भी मैसेज आ रहे थे कि दिवाली तेरी बहुत अच्छी मनाऊंगा, ये दिवाली तू हमेशा याद रखेगी, तेरी सबसे लाइफ की बेस्ट दिवाली होगी। तो गुरुपा बेस्ट दिवाली तो मैं नहीं कह सकती कि ये मेरी बेस्ट दिवाली थी। तो संगत जी जैसे ही हम मेले से आए थे उसके नेक्स्ट डे से मेरे बेटे की तबीयत थोड़ी थोड़ी ख़राब होना शुरू हो गई। उसको इतना फीवर, इतना फीवर कि जिसकी कोई लिमिट नहीं, पता नहीं वो बच्चा कहाँ डर गया था। खैर मेरे गुरुपा की ब्लेसिंग्स उसके साथ थी, जल प्रसाद वगैरह मैं उसको देती रही और गुरुपा ने उसको ब्लेस तो पहले ही कर दिया था, क्योंकि गुरुपा को पता था कि कोई बहुत बड़ा ब्लैक मैजिक होने वाला है। तो बस मैंने, और संगत जी इस बीच में मैं आपको एक बात बताना भूल जाती हूँ कि मैं क्या है, मेरे हस्बैंड भी इकलौते हैं और मैं भी इकलौती हूँ। तो हम क्या होता है कि हर बार दिवाली पे पहले मेरी मम्मी के घर जाते हैं, उसके बाद मेरे ससुराल जाते हैं, तो वहीं खाना वगैरह खाते हैं। बट गुरुपा ने मुझे बहुत सारे सत्संग सुनाया था कि मेरे इन-लॉज वगैरह ब्लैक मैजिक वगैरह यूज़ करते हैं और वो शादी के काफ़ी सालों तक मेरे ऊपर और मेरे हस्बैंड के ऊपर करते आए हैं। तो मैंने बस गुरुपा से एक ही अरदास लगाई थी कि गुरुपा प्लीज़ इस दिवाली पे कुछ ऐसा कर देना कि हमें वहाँ जाना जाना ना पड़े, और जाना भी पड़े तो मतलब वो लोग कुछ कर ना पाए गुरुपा, क्योंकि मजबूरी है, जाना भी पड़ेगा और खाना भी पड़ेगा वहाँ पे। तो गुरुपा ने ऐसा जादू किया, ऐसा जादू किया कि ना हम किसी के घर गए, ना कोई हमारे घर आया। और बस मेरा बेटा धनतेरस वाले दिन से ही मेरा बेटा बीमार हो गया, इतना ज़्यादा बीमार हो गया, इतना ज़्यादा बीमार हो गया कि फिर मेरे हस्बैंड ने बोल दिया कि इस बार हम दिवाली पे कहीं नहीं जाएंगे, ये ठीक होगा तो घर पे ही थोड़ा सेलिब्रेट कर लेंगे, वरना हम लोग दिवाली सेलिब्रेट नहीं करेंगे। तो संगत जी दिवाली के दिन तक भी <laughs> मेरा बेटा इतना ज़्यादा बीमार था कि दिवाली, जिस दिन दिवाली थी सबके घर में रोशनी हो रही थी और हमारे घर पे अंधेरा था। तो उस दिन मेरे और मेरे हस्बैंड की काफ़ी फाइट भी हो गई थी, बहुत ज़्यादा फाइट हो गई थी। हम लोग पूजा का सारा सामान लेके आए थे, बहुत अच्छे से हमें दिवाली सेलिब्रेट करनी थी, बट वैसा कुछ हुआ नहीं। और फिर गुस्से गुस्से में मैंने अकेले पूजा कर ली। उसके बाद मेरे हस्बैंड को और ज़्यादा गुस्सा आ गया कि मतलब अकेले कर ली, मैं साथ में हूँ फिर भी अकेले पूजा करनी है, ये वो, पता नहीं उस टाइम मुझे क्या हुआ था क्या नहीं हुआ। वो एक घंटा मैंने क्या किया, कौन सी पूजा की, क्या की, मुझे आज तक समझ में नहीं आया कि मैंने किया किया था। तो संगत जी उस दिन फिर ना किसी ने खाना खाया और ऐसे ही मतलब दिवाली की नाइट पूरा चली गई। फिर नेक्स्ट डे भी मेरे हस्बैंड का मूड ठीक नहीं था, मेरा बेटे की भी तबीयत काफ़ी ठीक नहीं हो रही थी, बिल्कुल भी ठीक नहीं हो रही थी। अब मैं रोए जाऊँ रोए जाऊँ और गुरुपा से कहे जाऊँ कि गुरुपा आपने तो बोला था कि लाइफ की बेस्ट दिवाली होगी और ये तो ऐसा है कि हमारे घर में ही अंधेरा था उस दिन और हमने तो कोई खुशियाँ मनाई नहीं दिवाली पे, और आपने तो बोला था कि तेरे लिए बेस्ट दिवाली होगी। फिर उसके बाद ऐसे करके संगत जी बहुत रोना आया, बहुत रोना आया। मैं गुरुपा को याद करके बस रोए जा रही थी और मंत्र जाप चल रहा था मेरा। फिर गुरुपा ने फिर से मैजिक किया, फिर से गुरुपा ने मैजिक किया। मेरे बेटे की तबीयत थोड़ी ठीक हुई, वो थोड़ा घूम फिर रहा था, वरना दो दिन से वो बेड पे ही लेटा हुआ था। तो उसके बाद वो थोड़ा घूम फिर रहा था, तो फिर मेरे हस्बैंड का थोड़ा मूड सही हुआ। फिर नेक्स्ट डे, क्योंकि इस बार दिवाली दो दिन थी, तो एक तारीख को भी मुहूर्त था। फिर मेरे हस्बैंड ने मुझे बोला कि चल ठीक है, हुआ सो हुआ, कोई बात नहीं, अपन फिर से पूजा वगैरह करते हैं और आज से अपनी दिवाली शुरू करते हैं। तो thank you Gurupa, thank you, thank you, thank you so much. फिर हमारे पास जो भी सामान बचा हुआ था उसी में हमने पूजा वगैरह की फिर से, और मेरा बेटा भी थोड़ा ठीक हुआ। फिर नेक्स्ट डे मेरे इन-लॉज हमारे घर पे आए थे, तो गुरुपा ने फिर वहाँ पे भी मेरा साथ दिया। वो लोग फाइव मिनट से ज़्यादा रुके नहीं घर पे, तो फाइव मिनट में तो क्या पता कुछ फिर भी कुछ किया हो तो गुरुपा जाने, बट वो, वो लोग फाइव मिनट से ज़्यादा रुके नहीं। और वापस जब वो हम लोग कहीं गए थे उनके साथ में मंदिर वगैरह, तो उसके बाद वापस जब आ रहे थे फिर भी वो लोग ऊपर नहीं आए। तो thank you गुरुपा उस चीज़ के लिए भी, क्योंकि आपने बोला था कि दिवाली पे वो लोग बहुत बड़ा कोई ब्लैक मैजिक करने वाले थे हमारे तीनों के ऊपर, और मेरा बेटा तो कब, मेरे बेटे पे तो सबसे ज़्यादा है।
तो thank you गुरुपा मेरे बेटे को बचाने के लिए, मेरे हस्बैंड को संभालने के लिए और फिर से हमारे घर में पहले जैसा पॉजिटिव माहौल करने के लिए, मेरे हस्बैंड का माइंड चेंज करने के लिए कि उनका गुस्सा शांत हुआ और वो फिर से नॉर्मल हुए। उसके नेक्स्ट दो दिन काफ़ी अच्छे गए हमारे। तो गुरु बस ऐसे ही सुख शांति बनाए रखना, मेरे नहीं, हर एक के घर में, सबके घर में सुख शांति हो, समृद्धि हो, हर दिवाली, हर दिन दिवाली जैसा हो और जो लोग नहीं अफोर्ड कर पा रहे हैं गुरु उनको भी कहीं ना कहीं से कोई ना कोई हेल्प मिले, कोई ना कोई काम मिले, जैसे हर एक की लाइफ हमेशा ज़्यादा परेशानियाँ ना आए। आपके रहते हुए तो गुरुपा आपके बच्चे परेशान ना हो ज़रा और साथ में गुरुपा आप अपना भी ख्याल रखिएगा। तो thank you गुरुपा, आप कैसे ना कैसे कहें। और हाँ हाँ संगत जी, इस बीच में मैं आप लोगों को एक बात तो बताना भूल ही गई कि जिस दिन हम लोग दिवाली का सामान लेने गए थे, गुरुपा ने मेरे से, जब से मैं गुरुपा से कनेक्ट हुई हूँ तब से गुरुपा ने मेरे को मैसेज किए थे कि तेरे बच्चे की मैं किसी न किसी रूप में मदद करने आऊँगा, ज़रूर आऊँगा। और ये सेकंड टाइम ऐसा हुआ है कि गुरुपा किसी न किसी रूप में मेरे बच्चे की मदद करने आए हैं। तो हुआ ये था कि हम लोग जब दिवाली की पूजा का सामान वगैरह ले रहे थे तो मुझे एक शॉप से कुछ कॉस्मेटिक लेना था, अपना काजल लेना था। तो मैं अकेली शॉप में चली गई, मेरा हस्बैंड और मेरा बेटा दोनों बाहर ही खड़े थे। तब वहाँ पे ये जो फेस्टिवल के टाइम पे मांगने वाले आते हैं, वैसे ही एक लेडी आए थे, एक आंटी आए थे। तो मेरे हस्बैंड ने उनको पैसे दिए और पता नहीं मेरे हस्बैंड वैसे कभी किसी को पूछते नहीं है और वो तो ऐसे खड़ा भी नहीं रखते किसी को, बट उस दिन उनको क्या हुआ तो उन्होंने ऐसे उनको पूछ लिया कि आप तो बस मेरे बच्चे को आशीर्वाद दे दो कि वो ठीक हो जाए, बहुत बीमार है और मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है, मेरा मन नहीं लग रहा है। तो उन आंटी ने बोला कि वैसे मैं किसी को बताती नहीं हूँ क्योंकि कोई ट्रस्ट करे या ना करे, बट इसके फेस देख के लग रहा है कि इसको बहुत तेज़ नज़र लगी है और कहीं डरा हुआ है। तो उन्होंने हमें कुछ दो रेमेडीज़ बताई थी, तो हालांकि हमने वो की है। उसके बाद मेरा बच्चा और गुरुपा ने, ये मैं अपने गुरुपा को ही thank you बोलूँगी कि ये उन्होंने ही भेजा था और आंटी के रूप में कि मेरे बच्चे को ब्लेसिंग्स देने के लिए। उसके बाद में वो थोड़ा थोड़ा अभी भी पूरा ठीक नहीं है वो, बट थोड़ा थोड़ा ठीक है वो। तो उसके लिए शुक्राना गुरुपा, शुक्राना बेअनंतम शुक्राना गुरुपा, बेअनंतम शुक्राना। आपका जितना शुक्राना करूँ उतना कम है गुरुपा। ऐसे ही आप हम सबके अंग सहाय रहना, सबके हर एक संगत फैमिली में, और जो भी स्पेशली गुरुपा आप उन लोगों की हमेशा से मैं हेल्प करना, किसी न किसी को उनका मतलब हम लोगों में से जितने भी लोग सक्षम है, मेरी तो आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है। मैंने अपने पहले वाले सत्संग में भी दिवाली से पहले जो मैंने अपना सत्संग शेयर किया उसमें भी एक रिक्वेस्ट लगाई, एक रिक्वेस्ट की आप सब संगत परिवार से कि हम लोग जो भी हैं, अगर हमें इतने सक्षम है कि हम किसी की हेल्प कर सके तो हमें डेफिनेटली किसी की हेल्प करनी चाहिए।
मतलब वो हेल्प ऐसी हो कि किसी को पता भी ना चले और हम किसी की हेल्प कर पाएँ। भले ही हम दस में से एक बच्चे की भी अगर हम हेल्प करेंगे ना तो वो गुरुपा की ब्लेसिंग्स ही होगी हमें। तो प्लीज़ ये सब का एक हमें कदम उठाना चाहिए कि हमें ऐसे लोगों की हेल्प करनी चाहिए जिन्हें वाकई में हेल्प की ज़रूरत है, चाहे वो बच्चा हो या बुढ़ा हो या बड़े हो। तो प्लीज़ संगत जी, अगर किसी कहना, कहने सुनने में कुछ गलती हो गई हो तो क्षमा करें। अब मैं अपनी वाणी को नेक्स्ट सत्संग की तैयारी करती हूँ। मंत्र जाप के साथ में ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु पा सदा सहाय। जय गुरु जी शुक्राना Guru ji thank you thank you thank you Guru पा thank you love you a lot.
संगत जी, अब हम एक गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे।
जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी संगत जी, मैं अपना सत्संग शेयर करने से पहले गुरु जी का मंत्र बोलूँगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, जय गुरु जी। संगत जी, मैंने गुरु जी को अपने अपनी सेवा के लिए गुरु जी को अरदास की थी कि गुरु जी मुझे अपनी सेवा देना। तो गुरु जी ने आज तक जब से मैंने बोला हुआ हुआ है तो गुरु जी मेरे को अपनी सेवा देते हैं। और इतनी, मुझे इतना अच्छा लगता है कि गुरु जी ने मेरे को मतलब कि सेवा दी। गुरु जी मेरे अंग संग रहते हैं और मेरे को मैसेज आया था कि कुड़िए तुम बड़े मंदिर आ। तो क्या हुआ कि हमारा ऐसे ही मतलब मेरी, मैं आंटी का मैसेज आया कि हमने बड़े मंदिर जाना है तो साथ में सत्संग भी करना है तो हम पहले बड़े मंदिर जाएँगे, फिर सत्संग करेंगे। तो हम, मैं और मेरी आंटी, बब्बू आंटी, वो हम चले गए चंडीगढ़ चले गए। तो वहाँ पे हमने मतलब कि गाड़ी की हुई थी तो हम गुरु जी के वहाँ चले गए, मंदिर चले गए। तो संगत जी, हमें जैसे जैसे हमारी गाड़ी जाती गई तो हमें ब्लेसिंग इतनी इतनी नज़र आई, इतनी ब्लेसिंग मिली हमें कि कभी डबल सेवन, कभी ट्रिपल सेवन, कभी ओम के दर्शन, कभी वे स्वास्थ्य के दर्शन, कभी मतलब कि हमें ये गुरु जी के ये जो ब्लेसिंग ब्लेसिंग ऑलवेज गुरु जी की गाड़ियाँ जय गुरु जी की गाड़ी मतलब कि हमारे आगे पीछे आगे पीछे जब तक हम अपने वहाँ पे दरबार में तक ना पहुँचे तो तब तक हमारे को ये गाड़ियाँ मिलती रही। तो जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी गुरु जी आप हमें अच्छे तरह से दर्शन देने का शुक्राना गुरु महाराज। जब हम वहाँ पे पहुँचे तो एक यहाँ पर लाइन लग गई तो वहाँ पे लाइन में मैं खड़ी थी। तो संगत जी एक जो सेवादार थे वो मेरे को कहने लगे कि आ गई है तो तो मैं हैरान हो गई। मैंने कहा मेरे को बोल रहे हैं, मैंने तो पहचाना नहीं। और फिर मेरे को बोलने लगे तूने पहचाना नहीं, मैं मेरे मुख से निकला कि जय गुरु जी। तो संगत जी मुझे लगता है कि वो शायद गुरु जी ही थे, वो उन्हीं के रूप में गुरु जी मेरे पास आए और उन्होंने मेरे को दर्शन दिए। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। तो थोड़ी देर के बाद वो क्या हुआ कि वो आगे पीछे जाने, कभी मेरे उधर से आए, आगे से निकले, कभी उधर से निकले, तो लेकिन वो ऐसी एक्टिविटी कर रहे थे जैसे गुरुजी अपने हाथों से एक्टिविटी करते थे ना, अपने हाथ मसलते थे मसलते थे, तो वैसे ही वो मतलब कि वो अंकल कर रहे थे। तो मुझे बहुत अच्छा लगा। मुझे तो हंड्रेड परसेंट पता है कि ये गुरुजी ही थे, लेकिन ये है कि मैं गुरुजी को बोलती हूँ गुरुजी मुझे अपने होने का एहसास दो कि आप ही थे। तो जैसे जैसे हम वहाँ गए गुरु जी संगत जी, वहाँ पे दरबार में वो किसी को बैठने का ऑर्डर नहीं होता, क्योंकि रश इतना होता है तो वहाँ पे चलते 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 दर्शन करो और निकल जाओ। लेकिन गुरु जी ने हमें पंद्रह बीस मिनट अपने दरबार में बिठाया। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। संगत जी मैं इतनी खुश हुई, इतनी खुश हुई कि गुरु जी ने अपने चरणों में हमें स्थान दिया। उसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ, उसके लिए मैं शुक्राना करती हूँ गुरु जी आपका कि मैं इतनी खुश हूँ कि आपने हमें इतने अच्छे से दर्शन दिए। तो फिर हम वापस आए तो वहाँ पे जब हम गाड़ी में, अपने गाड़ी में बैठने लगे तो काऊ आ गई, एक बहुत सुंदर काऊ थी। तो वो ना धक्के लगा रही थी कि जैसे कह रही थी कि मेरे को भी गाड़ी में बिठाओ। हमने मतलब कि उसको खाना डाला तो उसने बड़े प्यार से खाना खाया। तो जैसे ही खाना खाया तो ये फिर वो पीछे हो गई। तो हम फिर बैठे और फिर हम यहाँ पे चंडीगढ़ में आ गए। फिर हमने पहले एक आंटी का सत्संग किया तो गुरुजी ने हमें इतने दर्शन दिए, इतने दर्शन दिए, कुछ कहने की बात नहीं है। इतना अच्छा सत्संग करवाया गुरुजी ने, तो उसके लिए मैं शुक्राना करती हूँ। फिर दो तीन दिन के बाद दूसरी आंटी के घर हुआ, उनके घर में भी बेहद बेहद दर्शन दिए गुरु महाराज जी ने।
और इतना अच्छा सत्संग कराया गुरु महाराज। मैं बहुत आभारी हूँ आपकी, इतना मुझे इतना अच्छा लगा। मैं किस अल्फाज से आपका शुक्राना करूँ? शुक्राना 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 मेरे गुरु पा। मैं कहती हूँ कि गुरु जी जो आपके शरण में नहीं आए हुए हैं उनको भी अपनी शरण में लो, ताकि उनका उनका भी उद्धार हो, वो भी अच्छे कर्म करें और अच्छा फल पाए। तो संग संगत जी, जो मतलब कि गुरु, जो गुरु जी हैं वो गुरु जी ही हैं। मुझे बहुत अच्छा लगता है। वो मैं मैं बहुत शक्तिशाली हूँ, मुझे कोई भी शक्ति कमज़ोर नहीं कर सकती। मैं निडर हूँ क्योंकि मेरे गुरुबा हर पल मेरे साथ हैं। मैं स्वस्थ हूँ, मैं खुश हूँ, मेरे काम सारे हो रहे हैं। मैं पहले से, मैं हर दिन पहले से बेहतर हो रही हूँ। मुझे किसी का सहारा नहीं चाहिए क्योंकि मेरा सहारा मेरे गुरुपा है। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। संगत जी और गुरु जी, सबका सरबत का भला करना, सबको अपने चरनी लगाना और सबके दिल साफ रखना, ताकि कोई भी किसी के लिए बुरा ना सोचे और ना करे। इसी के लिए, इसी के साथ मैं अपना शुक्राना समाप्त करती हूँ और अपना मैं आगे वाला सत्संग की तैयारी करती हूँ। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।
संगत जी, अब हम एक गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे।
जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी सारी संगत को जय गुरु जी जो अंकल जी मेरा सत्संग शेयर कर रहे हैं उनको भी जय गुरु जी मैं अहमदाबाद से गुरुपा की बेटी और मैं अपना नाम नहीं बताना चाहती अभी। और ये मेरा शुक्राना सत्संग संध्या वेले का है, सात दिन का। उसमें से ये चौथा है, चौथा दिन का शुक्राना सत्संग है। और गुरु पाक के मंत्र से मैं स्टार्ट करूँगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय, जय गुरु जी। संगत जी लोग, मैं गुरु जी का क्या तारीफ़ करूँ, क्या उनका शुक्राना करूँ? उनका तो मतलब हर सांस में अगर शुक्राना करे तो भी कम है हमारे लिए। मुझे तो कभी कभी ऐसा लगता है कि मैंने, मैं तो इतना मतलब अनजाने अनजाने में ही सही मेरे से इतना पाप हुआ है, मैंने इतना दिल दुखाया है तो मतलब मुझे तो भगवान शायद ही कभी पूछे, ऐसा मतलब मैं सोचती थी ऐसा कि शायद ही कभी पूछे, लेकिन जब मुझे ड्रीम दर्शन दिया गुरुपा ने और फिर अपने से जोड़ा तो और फिर जब मैं सत्संग सुनने लगी तो मुझे ऐसा एहसास हुआ कि मतलब मैं सच में थोड़ी मतलब अच्छी हूँ, मैंने ऐसा पुण्य किया है कि गुरुपा ने अपने चरणों से मुझे जोड़ा है। और इतना, अब पहले मेरे को बहुत अपने आप पे गिल्ट हुआ करता था कि मैं तो बहुत बुरी हूँ, बहुत मतलब मेरे से पाप हो गया है, गलती से ही सही लेकिन हो गया है, भले किसी ने ही ब्लैक मैजिक करके करवाया हो बट हुआ ना, मेरे मम्मी पापा ने रोया ना। तो ये सब चीज़ें सोच सोच के ना खुद को बड़ा गिल्ट होता था कि मैं क्या करूँ, कैसे भगवान के सामने जाकर रोती थी, माफ़ी मांगती थी कि मेरी वजह से मतलब ऐसा हुआ गुरुजी, मतलब भगवान जी मेरी वजह से मेरे मम्मी पापा रोए, मतलब सब कुछ बहुत मतलब ऐसा होता था। मैं कहती मेरी गलती की कभी माफ़ी नहीं मिलेगी। लेकिन जब गुरुपा ने अपने से जोड़ लिया ना तो ऐसा हुआ कि चलो कोई तो है समझने वाला जो समझ रहा है कि मैंने जानबूझ करके नहीं किया था सब। और फिर धीरे धीरे मेरे घर वाले भी इस चीज़ को समझ गए कि मैंने जानबूझ करके कुछ नहीं किया, सब करवाया गया था। जब सबकी सच्चाई खुल के सामने आने लगी, सब कुछ हुआ, चलो ठीक है, सबने करवाया, सब कुछ हुआ, जो भी हुआ, लेकिन इसमें लॉस किसका हुआ? सिर्फ मेरा ना। ऐसा कांटों भरा जीवन किसने जिया? मेरा ना, मैंने ना जिया। तो मैं सोचती थी कि मेरे जीवन में तो मतलब मैं बहुत अभागी हूँ, ऐसा सोचती थी। लेकिन जब गुरु पा ने अपने से जोड़ा, इतना सत्संग जब मैंने सुना, तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी जन्म में मैंने थोड़ा सा पुण्य किया होगा, जिसके बदले मेरे गुरुपा मुझे इस जन्म में संभालने आ गए और फिर अब मोक्ष दिला के अपने साथ लेके चले जाएंगे। बस इस इस बात का मुझे बहुत बहुत प्राउड होता है कि गुरुपा ने अपने चरणों से मुझे जोड़ा है। मैं बहुत बहुत शुक्राना करती हूँ और इस जीवन से मुक्ति दे देंगे मुझे अब जन्म मरण का जो है सो उससे, क्योंकि गुरुपा कहते हैं ना, मैं उनको जिनको मोक्ष देना हो, जिनका नैया पार लगाना हो, उसी का हाथ पकड़ता हूँ और मैं खुद संगत चुनता हूँ। तो सच में मुझे खुद गुरुपा ने चुना है। हाँ, ये अलग है कि मैं जब छोटी थी तो तब से मैं शंकर भगवान जी को ही मानती थी। मैं जब छोटी थी, सॉरी संगत जी, लेकिन मैं जब छोटी थी ना तो मैं यही सोचती थी कि सारे जो भगवान जी लोग हैं वो इनके मतलब मतलब बच्चों की सोच, शंकर भगवान जी के उसमें मंदिर में रहते हैं, मतलब इनका महल होगा और शंकर भगवान जी मेन राजा हैं और ये लोग इनके मंत्री और कोई सेना सेनापति, कोई कुछ कोई कुछ, ऐसे ऐसे सब लोग हैं। मेन हेड मतलब राजा जो है किंग है, मतलब शिव जी किंग है। तो इसीलिए मैं शुरू से शंकर भगवान जी को और माता जी को खूब वो करती थी, मानती थी। लेकिन फिर उसके बाद से फिर जब नाइन्थ क्लास में आई तो आ, मेरा मतलब जहाँ कॉलेज था वहाँ बगल में ही मतलब मैं वी एन एस मतलब बनारस की हूँ, तो वहाँ पे मेरे कॉलेज के बगल में ही महामृत्युंजय महादेव का मंदिर है। तो अपने आप से ही, मतलब किसी से कुछ वो नहीं, खुद से ही मैं हर मंगलवार को मंदिर जाती थी, शंकर भगवान जी को दूध चढ़ाती थी और फिर उसके बाद से बजरंग बली को दिया करती थी, हनुमान चालीसा पढ़ती थी। मतलब फिर धीरे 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 कब बजरंग बली ने भी अपने आप से जोड़ लिया मुझे। मतलब मतलब मुझे कुछ नहीं पता है, मुझे कुछ भी आइडिया नहीं है कैसे। और एक माता जी के मंदिर, माता जी का जहाँ मंदिर होता था अपने आप एक अट्रैक्शन सा होता था, मैं चली जाया करती थी। मेरे आप लोगों को तो पता है बनारस मंदिरों का पूरा गली गली में मंदिर है, मंदिरों का शहर है पूरा एकदम। तो वहाँ हर चार कदम पे मंदिर, तो मैं जहाँ माता जी का मंदिर हुआ करता था मैं चली जाती थी और मुझे बहुत अट्रैक्ट करते थे शंकर भगवान जी, बजरंगबली और माता जी। और देखिए शंकर भगवान जी ने मुझे सच में अपने लिए से, अपने से चुन लिया। फिर इन गुरु पा के पहले गुरु जी को जिनको मैं मानती थी, जब मेरा दो हज़ार सात में, हाँ दो हज़ार सात से मैं उनसे जुड़ी थी, सॉरी दो हज़ार आठ से, वो एक थे गुरु जी, तो वो भी शंकर भगवान जी के ही भक्त थे। लेकिन जब मम्मी जब से चली गई तब से थोड़ा सा मन हट गया, मतलब विश्वास हट गया। फिर मैं अकेली हो गई, ऐसा होता था कि कौन है क्या है। फिर उसके बाद से थोड़ा स्ट्रगल वाला ज़िंदगी था मेरा। फिर गुरु पा ने हाथ पकड़ा। अब ऐसा होता है कि शायद ये मेरे जो कर्म थे बुरे, उसको काटना ज़रूरी था, तब गुरु पा ने हाथ पकड़ा। और ये जो मतलब जो मेरे साथ जीवन में हो रहा था, जो मेरी कठिनाइयों के पल थे, उसमें भी गुरु पा हर पल साथ थे मेरे। मतलब हर कोई कहता था कि ऐसा डिफिकल्ट टाइम में इंसान ऐसा हो जाता है, वैसा हो जाता है, ये हो जाता है, लेकिन मेरे साथ गुरुपा की दया से, गुरुपा की कृपा दृष्टि बनी थी कि कुछ भी नहीं हुआ। अभी तो जैसे ये है ना कि हाँ साक्षात गुरु जी हैं, लेकिन उस समय अदृश्य होकर के वो मेरा साथ देते थे हर जगह, हर घड़ी, हर नुक्कड़ पे, हर हर चीज़ में। संगत जी लोग मैं क्या बताऊँ, जब मैं पिछले सत्संग में मैंने बताया है कि मैं अकेले अपनी बेटी को लेकर के तीन साल रही हूँ, जब सिक्स मंथ की थी मेरी बच्ची और मेरा हस्बैंड छोड़ के चले गए थे तो तो मैं अपने घर पे भी नहीं जाती थी, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मेरे पापा का जो रेपुटेशन है वो ख़राब हो, क्योंकि वहाँ अगल बगल लोग पूछेंगे कि मतलब शादी हुआ था आपकी बेटी, फिर यहाँ क्यों रहती है बच्चा लेके। तो इसलिए मैं उसी शहर में अलग रहती थी, अलग मतलब एरिया में। तो वहाँ पे अब भाई मम्मी पापा से छुप के ही मतलब आती थी मिलने मेरे से, और मेरे भाई बहन भी, पापा को नहीं पता था ये सब चीज़ें, क्योंकि मेरा लव मैरिज था, तो इस वजह से पापा थोड़ा गुस्सा होते थे। तो वो उस समय मैं छः सात महीने का बच्चा लेकर के अकेले सब काम करती थी, सब जाती थी सब्जी लाने मार्केट कहीं भी, तो गोद में बच्चा लेके, हाथ में बैग लेकर के, और कैसे कैसे मैंने सरवाइव किया है वो दिन याद करती हूँ तो सोचती हूँ कि ऐसा कैसे पॉसिबल हो गया था। और मुझे अंधेरे से बहुत डर लगता है, और फिर भी एक बच्चा लेकर के मैं कैसे रहती थी, सब कुछ एकदम मतलब मैं सोचती हूँ तो मैं कहती हूँ, वो मैंने मैं थी, वो मैंने तीन साल तक ऐसे रही हूँ मैं, ऐसे स्ट्रगल किया है मैंने, अभी खुद को मुझे यकीन नहीं होता। लेकिन हाँ भगवान का साथ मैंने मतलब भगवान ने मेरा साथ और मैंने भगवान का साथ कभी नहीं छोड़ा। मैं हमेशा उनके शरण में रही, हमेशा कहीं भी गई, कुछ भी, बस भगवान का मंदिर मेरे साथ साथ रहता था। भगवान के हर स्वरूप को मैं लगा के रखती थी। मेरा पूजा का रूटीन डेली का वही मतलब कुछ भी हो जाए बस पूजा करना है। और मतलब हनुमान चालीसा तो मेरा छूटता नहीं था, वो तो डेली मुझे पढ़ना ही पढ़ना होता था हर मंगलवार को। और महीने के मतलब हर पंद्रह दिन पे दूध जल चढ़ाना शंकर भगवान जी को, बजरंग बली को महीने में एक बार मंगलवार को लड्डू प्रसाद कराना, ये तो मेरा रूटीन था। शायद यही सब शक्तियाँ थी जो मुझे हमेशा स्ट्रांग बना के रखती थी। मेरी मम्मी भी रोया करती थी कि मतलब इसी शहर में मेरी बच्ची अकेले रहती है, एक अनजान एरिया में ऐसे कैसे सरवाइव करती है। लेकिन वो भी अब जब मतलब थी तो कहती थी कि वाह बेटा, तू तो सच में मतलब दिखा दी कि तू सच में नारी शक्ति का एकदम मिसाल है तू, इतना और ऊपर से ये एक माँ, ये तो इतनी और इतनी छोटी उम्र में तो कोई भी नहीं कर पाता सरवाइव, लेकिन तू एक बच्चा लेकर के अकेली मम्मी कैसे सरवाइव कर ली। तो वो सब पल याद आती है तो ऐसा लगता है कि नहीं, अकेले तो नहीं थी मैं, वो गुरु पा थे मेरे साथ। नहीं तो मैं वो लड़की कि आधा किलोमीटर मेरा घर से कॉलेज था और फिर भी मैं रिक्शे से जाती थी, मैं पैदल नहीं जाती थी, डरती थी कि नहीं लोग कमेंट करेंगे, ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, इतनी डरपोक, इतनी फट्टू टाइप की थी मैं, सॉरी मतलब बहुत मतलब ऐसे डरपोक टाइप की थी मैं, बहुत आ, क्या बोलते हैं उसको, मतलब किसी के सामने ज़्यादा मतलब नहीं वो ओपन होना और बहुत शाई नेचर था ऐसा मेरा। बट जब पड़ा मेरे ऊपर, मेरे सर पे जब पड़ा सब कुछ तो सब झेल ली और सब गुरु पा की दया से, सब भगवान जी की दया से, भगवान जी की कृपा से। कई बार मन में विचार आता था कि मर जाऊं, सुसाइड कर लूं, फिर सोचती थी कि जब एक बच्चा को लेकर के मर सकती हूँ तो जी नहीं सकती हूँ मैं, इतनी पढ़ाई लिखाई मेरी किस काम की, पापा ने इतना पढ़ाया लिखाया सब कुछ किया है, अब एक गलती हो गई इसके लिए ऐसा थोड़ी अब पूरा जीवन ही, चलो मैं अकेले रहूँ तो समाप्त भी कर लूँ। हाँ सच में मैं अकेले रहती तो मैं ख़त्म हो गई होती कब की, लेकिन एक बच्चा था गोद में तो शायद भगवान ने इसीलिए बच्चा डाला था गोद में कि इसके सहारे ये चाहिए कि और इसके जीवन में ऐसा दिन आने वाला है, इसीलिए भगवान ने, नहीं तो गुरु मतलब सत्संग संगत जी लोग, मैं बता रही हूँ आपको अपने बच्चे की बात कि कौन ऐसा होगा जो फोर मंथ तक मुझे पता नहीं चला कि मैं मतलब प्रेग्नेंट हूँ, फोर मंथ तक।
आप लोग बिलीव नहीं करेंगे, डॉक्टर ने मेरी केस हिस्ट्री लिखी कि ये मतलब बहुत बड़ी बात है कि जो इंसान टाइफाइड की दवा खाई मैं, कि मेरे को टाइफाइड फीवर है, हो सकता है, डॉक्टर ने टाइफाइड की दवा चलाई, फिर होम्योपैथिक दवाई, फिर आयुर्वेदिक दवाई मतलब ये कि मुझे पीरियड क्यों नहीं आ रहा है, ऐसा हो गया था। तो डॉक्टर भी चेक करते थे, उसमें कुछ आता ही नहीं था कि मैं प्रेग्नेंट हूँ तो वो लोग भी दवा चलाते थे कि हो सकता है भाई अंदर में कुछ फीवर वगैरह होगा। हद तो इस समय हो गया संगत जी लोग कि एक डॉक्टर ने मुझे टीबी की दवा चला दी। वो बोले कि हो सकता है कि कुछ मतलब एग्जामिंग में कुछ आ नहीं रहा है रिपोर्ट वगैरह में, लेकिन आपको ऐसा है क्योंकि हल्का हल्का फीवर रहता था और कभी कल के खांसी हो जाती थी। उन्होंने टीबी तक की दवा चला दी, लेकिन वो तो तुरंत रिएक्ट कर गया। मेरे को एकदम सांस लेने में दिक्कत होने लगा क्योंकि ऐसा तो कुछ था ही नहीं मुझे। तो मैं डॉक्टर के पास गई, उसने तुरंत मतलब प्रिस्क्रिप्शन लेकर के फाड़ दिया और दवा फेंक दिया, बोला कि सॉरी आप जाओ यहाँ से, मैं आपका ट्रीटमेंट नहीं करूँगा, मैं फंस जाऊँगा ऐसा। तो फिर मैं वहाँ से चली आई, फिर मैं फिर उसी लेडीज़ डॉक्टर के पास गई। तो मैंने कहा कि मैम फोर मंथ होने को आए, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो उन्होंने कहा कि चलो मैं आपका अल्ट्रासाउंड करती हूँ। जब उन्होंने अल्ट्रासाउंड किया तब पता चला कह रही है ओ माई गॉड मतलब यू आर प्रेग्नेंट वो भी फोर मंथ का बेबी है। मैं तो एकदम शॉक्ड हो गई। उन्होंने खुद जो दवा लिख करके मेडिसिन मुझे दिया था, वो खुद पढ़ रही थी वो प्रिस्क्रिप्शन की, ये दवा आप सच में खाए हो? मैंने कहा हाँ मैम, मैंने खाया है, पूरा पंद्रह दिन तक टाइफाइड की दवा खाई है मैंने। तो बोल रही हैं कि आपका फिफ्थ मंथ में अल्ट्रासाउंड करना पड़ेगा और बच्चा तो सच में सही नहीं है और उसको मतलब वो करना पड़ेगा फिनिश। फिर उसके बाद से फिफ्थ मंथ का जब हो गया, मतलब फिफ्थ मंथ हो गया तो उन्होंने अल्ट्रासाउंड किया। मैं भी श्योर थी कि शायद नहीं होगा क्योंकि भाई ये इतनी दवा मैंने खाई है तो शायद नहीं ही होगा। लेकिन वो एकदम वो आश्चर्य हो गई कि ऐसा कैसे हो गया, ऐसा कैसे पॉसिबल हो गया, इतनी दवा खाने के बाद से बच्चा कैसे मतलब नॉर्मल है। वरना वो बोल रहे थे कि या तो पैर नहीं होगा या हाथ नहीं बना होगा या फिर मतलब व्हाट जो भी हो, मतलब बच्चे को दिक्कत होगा। और कुछ भी नहीं था, बस ये था कि थोड़ा वीकनेस था क्योंकि उस समय फीवर की वजह से मैं कुछ खाती पीती नहीं थी और थोड़ा वीकनेस हो गया था। तो बोल रही थी कि मतलब थोड़ा बस वीकनेस है, अदरवाइज बच्चा ही एकदम परफेक्ट है, एकदम सही है। तो सब गुरु पा की ही दया है, गुरु पा की ही मेहरबानी है। और गुरु पा के मुझे मैसेज भी आते हैं आज की डेट में भी जब मैं इसको लेकर के परेशान हो जाती हूँ कि इसका पढ़ाई लिखाई का क्या होगा, कैसे होगा, तो गुरु पा का तुरंत मैसेज आता है, तो क्यों चिंता करती है, तू भी मेरी धी है और तेरी बेटी भी मेरी धी है, प्यारी धी है, उसको मुझे बहुत पढ़ाना लिखाना, बहुत आगे ले जाना है, तो उसकी चिंता मत कर, उसके हाथों मुझे बहुत लोगों का कल्याण करवाना है। मुझे इतना खुशी होता है कि गुरुजी इसीलिए आपने उसको बचा के रखा था कि उसकी वजह से मैं जिंदा रहूँ। थैंक यू गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। आज की डेट में मेरी बच्ची सबकी आंखों का तारा हो गई है। मेरे भाई बहन सब लोग उसको बहुत प्यार करते हैं, उसकी टीचर और मतलब सब लोग बहुत प्यारी बच्ची है, बहुत ही प्यारी बच्ची है। और संगत जी लोग पढ़ने लिखने में तो इतनी तेज है कि मैं क्या बताऊँ, बहुत ब्रिलियंट माइंड है, बहुत। इसकी टीचर भी बहुत तारीफ़ करती हैं इसकी। अभी और हाँ एक और मतलब गुरुजी कहते हैं कि हमेशा उनका मैसेज आता है कि तेरी बेटी को मैंने सातवीं बार बचाया है, उसके प्राणों की रक्षा की है तो सच में किया ही है गुरुपा ने। एक तो पहला तो वो प्रेगनेंसी के टाइम में ही, फिर उस टाइम में थोड़ा सा प्रॉब्लम था तो मैं स्कूल में पढ़ाने भी जाती थी तो मैं प्रेग्नेंट थी, पढ़ाने जाती थी तो बस से जाना होता था तो उसमें अब पहले तो मैं कभी ऐसे बस बस में गई नहीं हूँ मतलब मैंने कभी ये सब किया नहीं था तो जाती थी तो मुझे समझ में नहीं आता था, पेट पे कभी चोट लग जाती, कभी कुछ हो जाता तो मैं सोचती थी कि अब तो गया, अब तो कुछ नहीं होगा, ऐसा मतलब हो जाता था। लेकिन नहीं, सही सलामत एकदम मेरा बच्चा कृपा की दया से, भगवान जी की दया से एकदम सही सलामत हुआ था। और तो और डिलीवरी के टाइम में डॉक्टर ने बोल दिया था कि थ्री पॉइंट ही ब्लड था मेरी बॉडी में, डॉक्टर बोल रहे थे कि ब्लड चढ़ाना पड़ेगा, लेकिन फिर दूसरे डॉक्टर ने बोला कि नहीं, इसको ब्लड चढ़ाएँगे तो कोई ठीक नहीं है कि इसको मतलब सूट करेगा या नहीं करेगा, मतलब दोनों में ही खतरा था। बोले चढ़ाओ तो भी खतरा, नहीं चढ़ाओ तो भी खतरा। उन्होंने बोला कि चलो रिस्क लेकर के इसको मतलब अनार ही सुबह सुबह ब्रश करके और करने के बाद से इसको खिलाओ, शायद कुछ लेवल बढ़े। तो सच में संगत जी लोग, अगर किसी को ब्लड की कमी हो, पता नहीं क्यों गुरुजी बुलवा रहे हैं मुझसे ये बात कि किसी को ब्लड की कमी हो तो वीकनेस फील हो फील हो रहा हो या एनीमिया की प्रॉब्लम हो, तो सुबह सुबह खाली पेट अनार को मतलब छील के और खाएं, चबा चबा के उसको, उसका जूस नहीं, उसको चबा चबा के खाइए आप लोग, जिसको बोलते हैं ना बासी मुँह, ऐसा। और वो भी देसी अनार, वो पॉलिश वाला अनार नहीं, देसी अनार। तो वो मैंने किया और एक महीने में मेरा सात या आठ आठ पॉइंट ब्लड हो गया था। तो सब कृपा की ही कृपा थी, गुरुपा की ही मेहरबानी थी। और मेरा बच्चा बिल्कुल नॉर्मल डिलीवरी हुआ, एकदम अच्छे से, सब कुछ सही सलामत। और छोटी थी तो बीमार भी रहती थी बहुत, थोड़ा उसको कफ कोल्ड की प्रॉब्लम थी, लेकिन अब गुरुपा की दया से जब से गुरुजी से जुड़ी हूँ कुछ नहीं, सब कुछ अच्छा है। बस एक बार बीमार पड़ी थी, वो भी गुरुजी ने एकदम ठीक कर दिया तुरंत। और बहुत बहुत मेहरबानी है। तो आज का सत्संग मेरी बेटी के लिए ही था, क्योंकि बार बार गुरुपा मेरे को सुनवा रहे थे ऐसे कि तेरी बेटी की रक्षा की, तेरी बेटी का मैंने इतनी बार जान बचाया, तो मुझे लगा कि शायद गुरुपा इस चीज़ को इंडिकेट कर रहे हैं कि आज बेटी के लिए सत्संग करो। तो ये गुरुपा की ही मेहरबानी थी कि गुरुपा ने मेरे बच्चे को बचा के रखा, शायद मुझे जिंदा रखने के लिए। Thank you गुरुपा, आपका बहुत बहुत शुक्राना गुरुपा। हम दोनों ही आपके चरण में हैं गुरुपा, सब पर कृपा करें। और जो संगत जी लोग मेरा सत्संग सुन रहे हैं उन पर भी गुरुपा खूब कृपा करें। जो अंकल जी मेरा सत्संग शेयर करेंगे गुरुपा उन पर भी खूब कृपा करें। जय गुरु जी। कल मैं नए सत्संग की तैयारी कर रही हूँ, करने जा रही हूँ। और जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, आपको कोटि कोटि प्रणाम। सारी संगत को जय गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय।
संगत जी, अब हम एक गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे।
मेरा एक नया शुक्राना है। नमः शिव सदा सदा शिव जी सदा सहाय नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। मैं आपको यही दो तीन चीज़ें शेयर करना चाहती हूँ। तो मैंने अभी पहले एक शुक्राना बताया कि मैं कहीं गई थी तो गुरु जी ने बहुत सक्सेसफुल सब कुछ ठीक ठाक किया, सब कुछ मतलब मैं खुद मैनेज कर पाई, मुझे खुद ही विश्वास नहीं हुआ। फिर वो मैंने नहीं कराया, किया था वो थोड़ा गुरु जी ने ही अपना करके कराया था। और सब कुछ इतना आसानी से हैसल फ्री सब कुछ हो गया। और दिवाली का मैंने आपको बताया कि मैंने मतलब मैंने कैसे किया ना, मुझे खुद ही नहीं पता। मेरे हस्बैंड कह रहे तुम कैसे खड़ी हो, तुम चौबीस घंटे मतलब मैं अब मानोगे नहीं, चौबीस घंटे में मैं एक सेकंड भी घर में बैठी नहीं। सुबह तीन बजे घर मैं पहुँची सूटकेस के साथ, मैंने सूटकेस खोला, सारे कपड़े डाले मशीन में, जो हैंड वॉश वाले थे मैंने बाल्टी में डाले, उन्हें सारे हैंड वॉश करके सुखाए। सुखाने सुबह सुबह मैंने आठ बजे डाल दिया और मैंने कहा जो शाम तक सूख जाएंगे सब। फिर मैंने दोबारा एक और लॉट धोया, घर के जो मैले कपड़े पड़े हुए थे, कपड़े जो धुले हुए थे सारे तय किए, डेकोरेशन करी पूरे घर की, पर्दे लग ड्राई क्लीन होके आए थे, पर्दे लगवाने में हेल्प कराई, चादरें चेंज करी, ये किया, ड्राइंग फ्रंट आगे रंगोली बनाई, किचन पूरी सफाई करी ऊपर से नीचे तो सेम डे बिलीव this पूरी किचन सफाई करी। फिर उसके बाद मतलब मैं जाने से पहले ही मैं दिवाली के कपड़े बाहर निकाल रही थी, सेम डे मुझे ढूंढना ना पड़े ना अपने ना घर वालों के। पूरा घर सफाई मैंने करी, पंखे साफ करवा, मेरे बेटे ने भी हेल्प करी पंखे सफाई कराने में। फिर उसके बाद मैंने अपनी बेटी को दोबारा बोला था कि एक बार दोबारा आके ना झाड़ू पोछा जरूर मार जाना। वो दोबारा दो तीन बजे आके झाड़ू पोछा मार के गई, दोबारा बर्तन मैंने धुलवाए। फिर उसके बाद पूजा से पहले मैंने पूरी किचन दोबारा साफ़ करी, एक एक बर्तन साफ़ करके पूरी किचन मैंने एक मैंने सोचा था कि पूजा से पहले एक बार जूठा बर्तन भी सिंक भी नहीं होना चाहिए। पूरा सफाई करी, पूरा बाथरूम साफ़ किया मैंने, एक एक कपड़ा मतलब एक एक कपड़ा मैंने धोया। फिर मैंने पूरा मंदिर साफ़ किया, मंदिर बाहर लगाया और मंदिर का सामान रखा, दिए जलाए, पूजा करी, दिए सुखाए। उसके बाद उनके घरों में हमने दिवाली देने गए मतलब। और अगले दिन मेरे ख्याल से मैं दो बजे तक, टू ए एम तक मैं कॉन्स्टेंटली काम कर रही थी। मेरे हस्बैंड कह रहे हैं कि मुझे नहीं पता तुम कैसे काम कर रही हो, मतलब कैसे करती चली जा रही है तुम, तुम दो मिनट भी नहीं सोई। और मैं मानोगे मैं सच में मैं ख्याल एक घंटा सोई थी। मैंने अपने बेटे को बोला बेटा मैं देख मैं भी ग्यारह बजे सो रही हूँ, मुझे बारह बजे पूरा पक्का उठा दिया, लेकिन शायद उसने दो बजे उठाया, मैं शायद दो घंटे सोई थी। मैंने कहा मैं बहुत जाके थक के चूर हो गई हूँ, मैंने ऑलमोस्ट घर साफ़ कर दिया एट्टी नाइन्टी परसेंट, लेकिन मुझे उठा जरूर दिया उसने ना उठाया ही नहीं। दो बज गए, दो बजे उठते ही फिर मैं दोबारा शुरू हो गई, कह रहे तुम क्या कर रहे हो।
मेरे आराम बाबा कह रहा तुम कैसे कर रही हो तुम? कह रहे हो जब से तुम आया है तुम मैंने कही सूटकेस भी खाली कर दिया है, सूट को इसको धूप लगा दी है, इसको ऊपर रख दो सारा। ये मतलब पूरा घर मतलब कहते हैं ना कॉन्स्टेंटली I was working. बाप ये क्या नाम है, पौधे भी साफ़ किए, पौधों को पानी दिया, ये दिया, वो दिया। मतलब अनलिमिटेड काम मैंने उस दिन किया। और उसके बाद हाँ मिठाई मैंने सोचा था मैं कुछ बनाऊँगी, लेकिन मेरी इतनी हिम्मत ही नहीं हो रही थी। मैंने कहा चलो दिवाली वाले दिन सफ़ाई तो होनी चाहिए तो मैंने पूरा घर पूरा घर ए टू जेड साफ़ किया, फिर पूजा करी दिए मतलब इतना किया इतना किया तो मैं ऐसे भी नहीं कि मैं बेहोश हो रही थी, बट ये पूरा काम सच में गुरु जी ने मुझसे करवाया। मुझे इतनी एनर्जी दी, गाइडेंस दी कि कहाँ कहाँ कब क्या क्या कैसे कैसे करना है, किससे हेल्प करनी है, किससे नहीं। तो मेरी हाउस हेल्प भी आ गई मेरी हेल्प करने के लिए। मैंने उसे कहा मेरा ये काम ये कर देना, वो कर देना, ऐसे कर देना। तो बेचारी दिवाली वाले दिन भी मेरी थोड़ी सी हेल्प कर गई। तो मैं इस चीज़ के लिए सच में बहुत बड़ा शुक्राना करती हूँ, क्योंकि मेरे को जाने से पहले ही टेंशन थी घर की सफ़ाई कैसे करूँगी मैं वहाँ पहुँच के। तो मैं इसके लिए तो मैं गुरु जी का बहुत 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 थैंकफुल हूँ। और मेरे को अपनी अपनी ब्लेसिंग्स देने के लिए और अपना दया दृष्टि रखने के लिए मैं, मेरे बस कोई शब्द ही नहीं है गुरु जी के। मैं मैं बता रही हूँ कि जितने भी आप सत्संग सुनते हो ना, वो सारे ट्रुथफुल हैं, सारे के सारे सत्संग ट्रुथफुल हैं बिल्कुल। और ये चीज़ मैं बता रही हूँ, आप भी करें कि गुरु जी का आह्वान करें, आह्वान करें कि आप मेरे साथ चलें, प्लीज़ मेरे साथ ही मेरी हेल्प करवा दीजिए गुरु जी प्लीज़। अरे वेरी बहुत ही प्यारे हैं वो, सच में वो आपकी हेल्प करने आएँगे। भगवान को कुछ भी नहीं चाहिए होता, उनको श्रद्धा चाहिए होती है और सच्चा प्यार, कुछ भी नहीं। सच बता रही हूँ, उन्हें कुछ भी नहीं चाहिए। और ये भी ध्यान रखिए कि जब आपका काम हो जाए तो ये नहीं कि हम भूल जाएँ, जब आपका काम हो जाए तब भी उसी श्रद्धा से आप पूजा करिए, उसी श्रद्धा से उनसे बात। तो thank you so much Guru ji अपना इतना आशीर्वाद देने के लिए। और मैं हम मुझे तो खैर पता नहीं, मुझे हर एक सत्संग में तो ये बोलते हैं गुरु जी कि अपनी ब्लेसिंग शेयर मत करो, अपनी ब्लेसिंग शेयर मत करो। तो मैं आपको इनडायरेक्टली बताऊंगी कि मेरा एक्चुअली एक काम बहुत टाइम से, मतलब समझ लीजिए तीन चार साल से पेंडिंग था, और मेरा नहीं था, मेरे हस्बैंड का काम था वो। और he was actually वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस, बेचारे बोल तो नहीं रहे थे मुझसे कुछ, वो तो मुझे समझ में आ गया था कि इतना ज़्यादा मतलब उनकी इतना ज़्यादा डिप्रेशन में हुआ था ना उनको कि मतलब मेरे यार मेरे से आगे सारे निकल गए, मैं ही रह गया।
लेकिन वो दिखाते नहीं थे, बता मुझसे भी नहीं शेयर करते थे। अब क्या बंदा शेयर करे बार बार, है ना? अपनी, अपना जो एक बंदा जैसे हारा हुआ फील करता है मतलब ही इज़ नॉट लाइक हारा हुआ एक्चुअली मैं बहुत ज़िंदा दिली ऐसा कुछ नहीं है मतलब मैं किसी को बोल दूँ ना ऐसा ऐसे तो यार अपना दिल बड़ा करो और कोई दे दो, उसको कुछ नहीं होता है मतलब ऐसा उनका मानना है। लेकिन एक्चुअली ऐसा मन business class rich business class का होता है, लेकिन उनका इस क्लास में उनका मन खुला है कि यार कुछ नहीं होता, सबको अच्छा लगना, बहुत पॉजिटिव सोचना, मुझे भी बोलना कि ऐसा नहीं कि इसके बारे में सोचना चाहिए, गलत है वो। तो मैंने एक बार गुरु जी को बोला, मैंने कहा गुरु जी आपने उनका बहुत पेशेंस का टेस्ट ले लिया, भगवान प्लीज़ अब आप तीन चार साल हो गए, प्लीज़ आप उनका ये काम ज़रूर पूरा कर देना, मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ। और now he deserves, now he deserves. और आपने उनकी परीक्षा ले ली है, I am sure उसकी परीक्षा में वो पास भी हो गया। जब वो न्यूज़ आई ना, पता है क्या होता है, कोई अच्छी न्यूज़ जो आप चार साल पहले एक्सपेक्ट कर रहे थे और तीन चार साल बाद मिली वो न्यूज़, तो फिर अच्छी बात तो है, लेकिन वो एक खुशी जो होती है ना एकदम इतना वेट करने के बाद में ना, खैर इतनी तो खुशी नहीं हुई उनको, बट मैंने उन्हें ये बात बोली, मैंने कहा देखो जो आपको मिला है ना आप उसमें भी ग्रेटफुल हो, कई लोगों को ये भी नहीं मिलता। मैंने कहा भगवान ने सब कुछ दिया हुआ है ना आपको, मैंने कहा भगवान यही सोचता है कि देखो मैं कितना ग्रेटफुल होता है, लोगों के को इतना भी नहीं मिलता, आपको तो फिर भी मिला है, और बिना मांगे कहना मैं तो सोच भी नहीं रहा था मुझे मिलेगा। मैंने कहा देखो बिना मांगे आपको मिला इस बार तो। कहना मैं तो सोचा भी, मैं मैंने कहा पता है कैसा है, क्योंकि मैंने भगवान को बोला था, मैंने कहा भगवान आपने बहुत टेस्ट ले लिया, इस बार आप उनको ज़रूर दे देना। मैंने कहा मैं दस दिन से वेट कर रही थी कि आप आते ही मुझे बताओगे, आते ही मुझे बताओगे। आज बताया था कि मुझे शौक नहीं, सरप्राइज़ नहीं हुआ कि आपने मुझे बताया था। मैंने कहा मुझे पता था, क्योंकि मैंने गुरु जी को बोल दिया था। मैंने कहा गुरु जी अब वो डिज़र्व करते हैं, चार साल हो गए बेचारे को, और he is very very depressed कि उनका जूनियर भी पूरा हो गया, बेचारा वही हो पाए। तब मुझे नहीं पता उनका क्या रीज़न है, मैं किसी को ब्लेम नहीं करती, जो भी है मेरे को थोड़ा थोड़ा समझ में तो आता ही है गुरु जी की बातों से। कई सारी चीज़ें कि माँ बाप को बहुत इनसिक्योरिटीज़ है एक्चुअली भी किसी चीज़, कई चीज़ों को लेकर। उनको लगता है बेटा रिच हो जाएगा, कभी हमें छोड़ ही ना दे, ये बच्चे का काम हो जाएगा, कभी हमें कहीं छोड़ ही ना दे। तो वो चाहते नहीं कि वो ग्रो करे, वो चाहता है हमारे नीचे ही दबा रहा है ताकि हमें देखते रहे बुढ़ापे। खैर ऐसे भी सेल्फिश माँ बाप होते हैं, बट ये ट्रुथ है, यही बात सच है, वो उनको भी पता है। तो वो कोई भी अच्छी चीज़ पैसे से रिलेटेड या ग्रोथ से रिलेटेड ना उनको अच्छी नहीं लगती सुनने में, उन्हें वो बुराई करने लग जाएंगे, नेगेटिव बोलने लग जाएंगे उस बात के बारे में। तो मैंने अपने हस्बैंड को बोला, मैंने कहा बताया करो वो नहीं खुश होते, उनको उनकी इनसिक्योरिटी है, या वो सब हो चुके हैं सेवेंटी एट के, तब भी उनको इतनी इनसिक्योरिटी है। बच्चे को अपने अपने बेटे को हौसला देने के बजाय उसको नेगेटिव बोलते हैं कि तूने इतनी मेहनत से किया, लेकिन उसको यार बिल्कुल नेगेटिव बोलेंगे। मैंने उनकी बातों में सुना था तो वो शॉक्ड हो गए, देखो मैंने इतनी मेहनत से ये काम किया, मेरे माँ बाप मेरे को ऐसे बोल रहा है। मैंने कहा because अब मैंने अपने हस्बैंड को बोला, मैंने कहा अपने मन में मत लो ये, मैंने कहा उनके ये विचार। तब मुझे लगा कि मैंने कहा ये यही दोनों नहीं चाहते कि वो ग्रो करे, वो चाहते ये स्टक रहे, हमारे हमारे अंडर बैठा रहे बंदा।
तो ये ये तो बात अब इतना उन्होंने विजिबल कर दिया कि अब मुझे समझ में आने लगी ये बात। खैर एनीवे तो अब मैं इस चीज़ के लिए भी गुरु जी का बहुत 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 थैंक यू बोलती हूँ। और मैं सच बताऊँ तो मैंने अभी गुरु जी का दस दिन पहले से ही बोला था, मैंने कहा गुरु जी प्लीज़ आप ये आप पूरा कर देना, क्योंकि बेचारा बहुत ज़्यादा मतलब बंदा बोलता तो नहीं है बट मुझे समझ में आ जाता है रात को सोते सोते अपने दांतों को पीसना ये वो, एक बंदे के अंदर में जो दुख है जो उसने अपने दबा रखा है ना, वो रात को सोते सोते आता है बाहर। तुम भी कहती थी हाँ उसको बड़ा समझाया है, मैंने कहा आप पागल हो जाओगे, मैंने कहा भगवान ने बहुत कुछ दिया है, हर एक को हर चीज़ नहीं मिलती, कहीं को कुछ नहीं मिलता, भगवान सबको सब कुछ ही देने लग जाए ना हंड्रेड परसेंट तो भगवान को कोई पूछेगा ही नहीं। मैंने बहुत समझाती थी, थोड़े दिन ठीक रहते थे, फिर वही वही अंदर मन के अंदर दबा रखा था, वो मैं समझ गई थी बहुत टाइम से ही था। मैं बीच बीच में हौसला तो देती रहती थी इनको, फिर मैंने इनको समझाया। अब कल भी थी, फिर मैंने ये बात बोली, मैंने कहा देखो वेगा सारे को हर चीज़ मिलती, बंदे को खुश रहना चाहिए। भगवान सौ में से आपको अस्सी देगा या पचहत्तर देगा, सौ का सौ देने लग गया ना तो भगवान को कोई पूछे ही ना। मैं जब अंबानी को भी दिए ना पूरा सब कुछ दिया, लेकिन एक बेटे की प्रॉब्लम दी है, मोटा है, उसको शुगर है, जो भी है, अब उसको हंड्रेड परसेंट तीनों बच्चे बढ़िया दे दे, पूरा मज़ेदार चल रहा है सब कुछ, उनकी भी हेल्थ बढ़िया है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो कमी देता ही है भगवान। तो तभी तो तब आप सोचो सभी कुछ आपको दे दे तो भी कोई क्यों जाएगा भगवान के पास, नहीं? तो मैंने कहा ऐसा नहीं सोचना चाहिए आपको। मैंने कहा भगवान को थैंक्स करो, जो दिया भगवान ने बहुत अच्छा दिया, अच्छी लाइफ जी रहे हो। लोगों को कितनी प्रॉब्लम होती है लाइफ में, भगवान ने सब कुछ अच्छा दिया, थोड़ा बहुत कभी नहीं मिलता कोई बात नहीं, ग्रेटफुल रहो, बस थैंक थैंकफुल रहो भगवान को भी आपने अच्छा दिया, बिना मांगे दिया हमको आपने। और वो कह रहे कि नहीं मैं तो एक्सपेक्ट नहीं किया था। मैंने कहा मैंने पहले भगवान को बोल दिया था कि भगवान बहुत टेस्ट ले लिया, अब अब ये काम करवा दो इनका। मैंने कहा देखा मैं सरप्राइज नहीं हुई क्योंकि मुझे पता था ऐसा होगा, और मैं वेट कर रही थी कब आप आके मुझे आते ही बताऊँगी मैं। तो, तो उनको भी लगा कि ये कैसे है पॉसिबल है, बट ये पॉसिबल है, मुझे पता है कि ये गुरु जी साथ में है, इसलिए उनको भी पता है कि उन्होंने बहुत टेस्ट दिया है इस बेचारे का। तो मेरे पास इनका शब्द नहीं है गुरु जी को थैंक्स करने का। थैंक यू गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय।
संगत जी, अगर आपको आज का सत्संग अच्छा लगा हो तो आप इस सत्संग को और संगत के साथ ज़रूर साझा करें, जिससे वो भी महाराज का दिव्य आशीर्वाद प्राप्त कर सके। जय गुरु जी।